में आज की वीडियो एक यूनिक वीडियो है इसमें मैं बताने वाली हूं आप एलोवे रखो कहते आज एक क्लीजर, टोनर, स्कुरबर और मॉश्राइजर के हिसाब से उसकर से सबसे पहले एलोवेरा लीफ लीजिए आप चाहे तो एलोवेरा जेल भी यूज कर सकते हैं एलोवेरा लीफ को फोर पीसेस में काट लीजिए हर हिस्से को दोनों साइट से काट लीजिए फिर उपर के हिस्से को निकाल लीजिए एलोवेरा के बहुत सारे बेनिफिट्स है इसमें वाइटामीन C, वाइटामीन E एंड बेटर के रोटिन है जो स्कीन को नरिश करता है ये स्कीन को मॉश्टराइस करता है लेकिन ग्रीसी फील नहीं आती एलोवेरा में healing properties है जो sunburn को ठीक करता है ये स्कीन के उपर एक protective layer की तरह काम करता है और ये moisture को लॉप करता है इसमें nutritional qualities और antioxidant तत्वा है जिससे स्कीन जल्दी हील होती है एलोवेरा को मैंने four pieces में काट लिया है पहला है प्रिंजिंग के लिए दूसरा है scrubbing के लिए तीसरा toner के लिए और फोर्थ वाला है मौश्टराइजिंग के लिए ऐलोवेरा के उपर थोड़ा सा चावल का आठा या फिर चीनी लीजिए किन को scrub करने के लिए इससे आप पेस को scrub कर सकते हैं एक कंटेनर में अलोवेरा जेल को अलोवेरा लिट से एक्स्टराइक्ट कीजिए इस अलोवेरा जेल से मैं toner बनाऊंगी अब इस जेल में रोज वाटर मिलाना है मैं टू टी स्पूल रोज वाटर मिला रही है अब इसमें टू टी स्पूल मिनरल वाटर मिलाए मिनरल वाटर ना हो तो आप नॉर्मल वाटर भी मिला सकते हैं सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, फिर एक एम्टी स्प्रे बॉटल लीजिए, इसमें बनाया हुआ मिक्स्चर को डाल लीजिए, इस टोनर को हर बार यूज करने से पहले शेक करना है, इसे आप साथ से 10 दिन रेफ्रिजिटर में स्टोर कर सकते हैं, अभी इनको म अपने फेस में अपलाई करने वाले हुँ, फर्स्ट क्लिंजिंग, देन स्क्रबिंग, देन टोनिंग और मॉश्राइजिंग, अलोवेरा से क्लिंजिंग करने के टाइम आप चाहे तो हनी भी एड कर सकते हैं, अपलाई करने से पहले अपने फेस को धो लीजिए, फिर एक अलोवेरा के पीस को लेके अपने फूरे फेस को मसाज कीजिए, अलोवेरा में मॉश्राइजिंग तत्व है, इसलिए ये स्कीन के लिए बहुत बेनिफिशियल है, ये स्कीन को हाइप्रेट रखता है और स्कीन की एलस्टिसीटी को इम्रूव करता है, इसलिए रिंकल्स र अलोवेरा को आफ्टर शेविंग लोशन के रूप में भी यूज़ कर सकते है, फिर एक वेट टीशू लेके या फिर कॉटन के बॉल को पानी में भीगोके पूरे फेस को अच्छे से पोच लीजिए, ये हो गया आपका इजी आपका इजी आपका आपका इजी आपका इज अब दूसरा एक अलोवेरा का पीस लीजिए और उसमें चीनी या पिर चावल का आटा डालके अपनी स्क्रीन को स्क्रब कीजिए, अलोवेरा में अंटी ओक्सिदेंट, बेटा कैरोटीन, वाइटमीन E, वाइटमीन C है जो स्कीन को हाइडरेट रखता है और एकने और स्का इसके नैचरल क्लींजिंग तत्वा सिर्फ स्पोर्स को ही लाइट नहीं करती इसके साथ साथ स्कीन टोन को भी ब्राइट करता है पूरे फेस को एक से दो मिनित के लिए स्क्रब कीजिए, स्क्रबिंग वीकली टू तू त्री डेस से जादा नहीं करनी चाहिए, अभी पेस इसको नॉर्मल पानी से धोके पोच लीजिए, अलोवेरा टोनर को अपने फूरे फेस में अपलाई करके यर ड्राई कर लीजिए, अब फूर्थ पीस ओफ अलोवेरा को अपने फेस में अपलाई कीजिए, अलोवेरा को रात में अपलाई करके सुझाई, सुबह उठके आपका स्किन बहुत फ्रेश और ब्राईट दिखेगा, इस क्लिंजिंग, टोनिंग और मॉस्टराइजिंग प्रॉसेस को रेगुलर बेसिस पे 15-20 देज के लिए फॉलू कीजिए और विकली 2 देज स्क्रबीन कीजिए, ऐसा करने से आप वीजिबल दिफ्रेंस पा सकते हैं, अगर आपको मेरे इस वीडियो अच्छा लगा हो, तो इससे लाइन ज़रूर कीजिए, इस वीडियो रिलेटिट कोई भी सवाल हो, तो आप उने नीचे कमेंड गॉप्स मेरे इस वीडियो को आप आपके प्रेंस के साथ शेर भी कर सकते हैं, और मेरे चानल को सब्साइब क करना बिल्कूल माद खूलना, आगे से बहुत अच्छे अच्छे वीडियो उस दें के लिए, अभी के लिए बाबाई, टेक क्यार